So hello guys welcome back to another video of Keisha Awnon So guys, आज की video beginnously काफ़ी जादे इंपॉर्टंट होने वाली है या कह हो तो बहुत जादे इंपॉर्टंट होने वाली है क्योंकि इस video में आपको बताऊँगा कि य обяз कासे draw करते हैं वह भी बहुत ही simple method से और बहुत ही जादे इफ् unfair method से यह method आपके शायद ही कहीं सुना होगा या फिर आप में से शायद ही कोई इस method के अबारे में जानते होगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, let's begin तो सबसे पहले तो आपको एक line ड्रॉ कर लिनी है और उसको तीन पार्ट में डिवाइड करना है आपको एक बढ़ा में तो आप देख यह मैंने इसे पार्ट में डिवाइड कर दिया और फिर जो मिडल वाला पोर्शन है उसमें चार सर्कल ओनाएंगे दो लाइन के उपर और दो लाइन के नीचे और एक सर्कल इन सब के बीच में सो जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने इस वाले पोर्शन को स्किप कर दिया क्योंकि वीडियो काफी जादा लंबी हो रही थी और मैं नहीं चाहता कि आप बोर हो आपको मिडल लाइन ड्रॉ करने है लिप के उसके लिए आप थोड़ा करना ताकि वह थोड़ा ज्यादा रियलिस्टिक लगे तो अगर आपको मेरी वीडियो हेल्सफुल लग रही है आप मेरी वीडियो को सीख रहे हो तो वीडियो को लाइक करते और अगर आप चैनल पर नह करते हैं करते हैं एवी पङेशनीट तो हमारी ड्राइंग होगी है complete बट के रियलिस्टिक बिल्कुल भी ने लग रहा तो इसे रियलिस्टिक बराने के लिए हम करेंगे इसमें अगर आपने नहीं देखा है तो आई बटन पर लिंक कर अगा तो वहां से आप लेकर करके देख सकते हो उसके बाद आप यह वीडियो रिखना और मैं आपको प्रेफर करूंगा कि आप अगर फर्स्ट लेयर देखो तो आप सबसे लो ग्रेट की पैंसल यूज करो जो सबसे हमारे शेडिंग होगी कंप्लेट अब इसमें करेंगे ब्लेंडिंग और ब्लेंडिंग के लिए मैं यूज कर रहा हूं टीशू पेपर हो गई हमारे शेडिंग ही कंप्लेट ब्लेंडिंग ही कंप्लेट अब इसमें हम देंगे सेकेंड लेयर के लिए मैं यूज कर रहा हू 2 V Pencil आरा blending भी हो गया complete अब इसको अच्छे से पहले शेड करेंगे उसके अपर लिप्स पे फिर से शेडिंग करेंगे आरा आरा आराइड आरा आरा आराइड गया वाय वाया करेंगे झाल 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 तो हमारा इसमें ब्लेंडिंग भी कंप्लीट हो गया अब इसमें हम देंगे थर्ड लेयर जो की बहुत ही जादे इंपॉर्टेंट है और यही आपके ड्रॉइंग को रियलिस्टिक बनाता है झाल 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 तो हमारा लास्ट में अब इसमें करेंगे हाई लाइटिंग जिसके वज़े से इस पे एक इफेक्ट आएगा लाइट का और यह बिल्कुल रियलिस्टिक लगने लगेगा तो यह हमारा लास्ट टैप है झाल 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 ताकि हमारी नेक्स वीडियो या फिर अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पास सबसे पहले जाए तो बिलते नेक्स वीडियो में तब तक करिए धन्यवाद झाल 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 झाल